दोस्तों ये है गुलधर का R R T S का स्टेशन। देखो ये बिल्कुल बन के कंप्लीट हो गया, चारों तरफ देख सकते हो। ये है पार्किंग और ये है ऊपर का नज़ारा। डिज़ाइन देखो कितना खूबसूरत है, ये देख सकते हो। ये पहले ही बन के कंप्लीट हो चुका है, कुछ ऐसा सीन है। ये देखो ये एंट्री एग्जिट पॉइंट बना। सो हेलो एवरीबॉडी, कैसे हम सब, I hope अच्छे होंगे। मैं K. P Sant आप सभी का न्यू वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों तस्वीर आप लोग देख सकते हो, अभी मैं चल रहा हूं ईस्टर्न पेरिफेरल पर और मेरे ये सामने जो चमक रहा है ये लाइन जा रही है किसकी, रैपिड रेल की, जो कि साहिबाबाद से चलकर आ रही है। ये डिपो के अंदर जा रही है लाइन, ये देख सकते हो सामने वाली तस्वीर है। और जो मेरठ के लिए जो लाइन जा रही है दोस्तों वो ईस्टर्न पेरिफेरल को क्रॉस कर रही है। ये देख सकते हो ये लोहे का ब्रिज आप सभी को देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। ये रात सामने चमक रहा है, देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। ये मेरठ के लिए लाइन चली जाती है रैपिड रेल, जिसको कि ये क्रॉस कर रही है क्रॉस कर रही है ईस्टर्न पेरिफेरल को दोस्तों। ये देखो ये लोहे का ब्रिज बनाया गया है जो बन के कंप्लीट हो गया है। इस पर इस पर सारे काम क्लियर हो चुके हैं दोस्तों। और इस पर ट्रैक भी बिछा दिया जा चुका है, इस पर स्ट्रीट लाइट भी लग चुकी है, सारे काम कंप्लीट हो चुके हैं। तो हम यहाँ से उतरेंगे और उतरने के बाद में दोस्तों फिर आपको देखने के लिए मिलेगा दुहाई का R R T S का स्टेशन कि उस पर किस क्या कुछ वर्क कंप्लीट हो चुका है। तो देख सकते हो जैसे ही हम ईस्टर्न पेरिफेरल से उतरते हैं वैसे ये टोल प्लाजा क्रॉस करना पड़ता है। उसके बाद में ये Delhi Meerut R R T S corridor की लाइन गुजर रही है दोस्तों, जो कि ये जा रही है मुरादनगर, मोदी नगर और एंड में ये मेरठ जाके एंड हो जाती है। तो मेरठ के मोदीपुरम में जाके एंड होती है दोस्तों। तो उससे पहले तस्वीरें देख सकते हो, हम ये ईस्टर्न पेरिफेरल से नीचे आ चुके हैं उतर के, जो कि हम चल रहे हैं दोस्तों गाज़ियाबाद के लिए। तो उससे पहले देख सकते हो ईस्टर्न पेरिफेरल को ये हम क्रॉस करेंगे। क्रॉस करने के बाद में आप लोगों को डबल लाइन देखने के लिए मिलेगी, जो कि एक तो डिपो के लिए जा रही है जो कि रैपिड रेल का घर है, और ये एक लाइन ये जा रही है मेरठ के लिए, ये सामने वाली, और उधर वाली वो डिपो के लिए जा रही है दोस्तों। देख सकते हो अभी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये क्रेन मशीन लगी हुई है, अभी काम फाइनल नहीं हुआ है। तो आपको बता दूं दोस्तों कि ये रैपिड रेल का हमारे गाज़ियाबाद के साहिबाबाद से लेकर और ये दुहाई डिपो तक ये लाइन खोल दी जाएगी अगले महीने यानी कि जुलाई में। तो आप लोगों को बहुत जल्द इसकी सौगात मिलने वाली है और एक सौ साठ किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ेगी दोस्तों ये। इसका बयासी किलोमीटर का रूट है। बयासी किलोमीटर में से बारह किलोमीटर का इसका जो पार्ट है वो दोस्तों ज़मीन के अंदर है, यानी कि अंडरग्राउंड है। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते चले जाएंगे वैसे वैसे दुहाई R R T S का स्टेशन आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। वहाँ पर क्या क्या वर्क कंप्लीट हो चुका है, अभी क्या क्या वर्क चल रहा है इस टाइम पे, वो सब कुछ आप सभी को आगे देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर उसी स्टेशन की वजह से यहाँ पर स्लो डाउन लगा हुआ है, देख सकते हो, क्योंकि कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है स्टेशन के नीचे, तो इसी वजह से यहाँ पर आप सभी को स्लो डाउन देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। देख सकते हो यहाँ पर क्योंकि डबल लाइन हो, हो जाती है तो इसी वजह से आप सभी को ये डबल पिलर देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों, जिन पे पेंट करने का काम किया जा रहा है। देख सकते हो जो पिलर हैं इन पर पेंट किया जा रहा है। पेंट करने के बाद में इन पर प्रिंटिंग बनाई जाएंगी दोस्तों, जो कि बहुत ही सुंदर लगती हैं देखने में। तो आपको बता दूं जो एंट्री एग्जिट पॉइंट है दोस्तों, ये लेफ्ट हैंड वाला बन के बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, राइट हैंड वाला बचा हुआ उस पर देखो कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है अभी इस टाइम पे। देखो स्टेयर को लगाया जा रहा है और जो इसका ऊपर का रूफटॉप है उसके खंभों को लगाया जा रहा है, उसको स्टैंड किया जा रहा है, फिर इसका रूफटॉप बनाया जाएगा दोस्तों। इस साइड का ये कंप्लीट हो चुका है और देखो इसके स्टेशन के नीचे आ चुके हैं दोस्तों। तो इस पर अभी पेंट वर्क चल रहा है। पेंट वर्क हो जाने के बाद में इस पर प्रिंटिंग बनाई जाएगी, बहुत सुंदर सुंदर इस पर चित्र बनाए जाएंगे जो इसके स्टेशन के पिलर्स हैं दोस्तों उन पर। और अंदर पे अंदर का अभी फिनिशिंग का काम चल रहा है दोस्तों, जो स्टेशन के अंदर है उस पर फिनिशिंग का काम चल रहा है। जिस टाइम पे मैंने आप सभी को दिखाया था उस टाइम पे इसमें पत्थर लगाने का काम किया जा रहा था दोस्तों। पत्थर वत्थर भी लग चुके हैं, क्योंकि स्टेशन पे जो आम जनता जाएगी उसके टिकट घर और ये सब सारे अगड़म झगड़म ये सारे अभी बनाने का काम चल रहा है दोस्तों, जो कि नब्बे परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है स्टेशन के अंदर का दोस्तों। दस परसेंट वर्क बचा हुआ है दोस्तों। और आपको बता दूं कि जो लेफ्ट हैंड वाले दोनों एंट्री एग्जिट पॉइंट हैं वो बन के कंप्लीट हो चुके हैं, बस राइट हैंड वाले बचे हुए हैं। तो ये भी बचा हुआ है, ये भी बचा हुआ है। देख सकते हो अभी जो रूफटॉप का काम है उसका स्ट्रक्चर का जाल बनाया जा रहा है दोस्तों। देखो इधर से भी जोड़ दिया, उधर से भी जोड़ दिया है, तो एक साइड में ये पब्लिक बिल्कुल कनेक्ट हो जाएगी दोस्तों। तस्वीरें देख सकते हैं। ये बीच का डिवाइडर भी देखो, ये बनाने का काम चल रहा है। इसमें मिट्टी डाली जाएगी, मिट्टी डालने के बाद में इस पर प्लांटेशन भी कर दी जाएगी दोस्तों। तस्वीरें देख सकते हो, वो बनाया जा रहा है अभी एंट्री एग्जिट पॉइंट। इधर भी बन के कंप्लीट सही हो चुका है, बस थोड़ा बहुत ही वर्क बचा है कंप्लीट होने के लिए, बाकी तो सारा कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। देख सकते हो ये है दुहाई का R R T S का स्टेशन गाइस। और यहाँ से हम इसे क्रॉस करने के बाद में अब आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा गुलढर R R T S का स्टेशन दोस्तों। तो बने रहिए और ऐसे ही वीडियोस देखते रहिए K. P Sant के चैनल पर दोस्तों। K. P Sant लाता रहता है और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता है दोस्तों। तो आप लोगों ने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही वीडियोस देखते रहो K. P Sant के चैनल पर, जो कि K. P Sant लाता रहता है, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता है मेरे प्यारे दोस्तों। तस्वीर आप लोग देख सकते हो, ये गुलढर R R T S का स्टेशन आने वाला है। इस पर भी देख लेते हैं अभी क्या क्या वर्क चल रहा है, क्या क्या वर्क कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि स्टेशन के अंदर का तो आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि परमिशन लेनी पड़ती है, और परमिशन लेने के लिए दोस्तों अभी दुहाई डिपो में जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद में आप लोगों को स्टेशन का व्यू अंदर से भी दिखाएंगे। तो आप बने रहिए, बस K. P Sant को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करो दोस्तों। तो देख सकते हो एक साइड का एंट्री एग्जिट पॉइंट तो बन चुका है, दूसरी साइड का बनाया जा रहा है। देख सकते हो अभी सेटरिंग लगी हुई है, और इस पर जो रूफ टॉप का काम है उस पर स्टील के जो गाटर हैं, जो पिलर हैं, वो स्टैंड किए जा रहे हैं दोस्तों। एक साइड का बिल्कुल बन के कंप्लीट हो चुका है गाइस, इधर का तो बन के कंप्लीट हो गया है, लेफ्ट हैंड का, राइट हैंड का बचा हुआ वो बना रहा है। तो इधर एक तो लेफ्ट हैंड पे एंट्री एग्जिट पॉइंट होगा, एक राइट हैंड पे होगा, क्योंकि ये एलिवेटेड है, छोटा सा ही स्टेशन है। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो। अब ये दूर का नज़ारा है जो कि मैं लेफ्ट हैंड पे आ चुका हूँ, जहाँ पर एंट्री एग्जिट पॉइंट बन के बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। तस्वीरें देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पर जो आपके बता दो पार्किंग है वो भी बन के कंप्लीट हो जाएगी, प्लांटेशन भी कर दी जा चुकी है दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियोस देखते रहो K. P Sant के चैनल पर दोस्तों। दोस्तों ये है गुलढर का R R T S का स्टेशन, देखो ये बिल्कुल बन के कंप्लीट हो गया, चारों तरफ देख सकते हो। ये है पार्किंग और ये है ऊपर का नज़ारा। डिजाइन देखो कितना खूबसूरत है, ये देख सकते हो। ये पहले ही बन के कंप्लीट हो चुका है, कुछ ऐसा सीन है, ये देखो।
ये एंट्री एग्जिट पॉइंट बनाया गया है, ये गेट लग जाता है रात में। देखो ये एक्सीलेटर है, ये स्टेयर है दोस्तों ऊपर चढ़ने के लिए, और अगले महीने में ये स्टार्ट कर दी जाएगी। देखो ये बैक साइड का नज़ारा है। तो सारे ही मतलब पेड़ पौधे भी लगा दिए हैं, देख सकते हो सारे में ही काम हो चुका है कंप्लीट, ठीक है। और ऊपर का भी नज़ारा आप लोग देख लो, क्यों भाई ऐसे ऊपर नहीं जाने देते हैं, क्योंकि जब तक तुम्हारे पास परमिशन नहीं होगी तब तक ये जाने भी नहीं देंगे ऊपर था, ठीक है। देखो सारा काम यहाँ पर बनके कंप्लीट हो चुका है। ये देख सकते हो तस्वीरें, कुछ इतना लंबा चौड़ा स्टेशन है। जो उधर का एंट्री एग्जिट पॉइंट है वो अभी बाकी रह गया बनने के लिए, ये पहले ही बन के कंप्लीट हो गया था दोस्तों। ये देख सकते हो नज़ारा कुछ ये है। तो आप लोग बताओ ये वीडियो कैसा लगा आप सभी को, और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए K. P Sant को लाइक शेयर कमेंट करो ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, नीचे रेड कलर का बटन उसे प्रेस कर दो, तुरंत बेल आइकन बजा दो, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही वीडियोस देखते रहो K. P Sant के चैनल पर। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत गाइस।